दोस्तों नमस्कार, कैसे हैं? आशा है बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। दोस्तों मेरा दो दिन वीडियो नहीं आया, अगर आप इंतज़ार किए हो तो बहुत बहुत माफ़ी चाहता हूँ। वीडियो नहीं आने के पीछे सबसे बड़ा जो कारण था, देखिए असल में जो हमारा बुक है ना एलईडी इंडस्ट्री पे, उसका ज़रा स्टॉक नीचे चला गया था और 12 लैंग्वेज है, 12 लैंग्वेज के स्टॉक को मेंटेन करना कोई आसान काम नहीं है। इसीलिए मैं दो दिन भीड़ के उसके स्टॉक को थोड़ा सा बनाने की कोशिश किया, प्रिंट करवाया और बुक बनवा के थोड़ा स्टॉक रख लिया, क्योंकि मैं बुरी तरह इंगेज हूँ पंखा उद्योग के ऊपर में किताब लिखने पे। और सच पूछिए तो वो किताब जो होगा ना, वाकई अपने आप में कमाल का किताब होगा। आज तक सोचिए, आज तक जब से ये फ़ैन इंडस्ट्री आया है, किसी ने भी इसके ऊपर ऐसी किताब लिखने की कोई कोशिश नहीं की। वो एक अपने आप में ऐसा किताब बन रहा है कि उस किताब को पढ़ने के बाद बिना किसी से कुछ पूछे, मतलब टोटल जानकारी उसके अंदर होगा, एक एक मोबाइल नंबर के साथ एक एक एड्रेस होगा, मतलब कुछ इंक्वायरी की ज़रूरत नहीं है। और सबसे बड़ी बात जो उसके अंदर राज छुपी हुई है कि ये जो एक करोड़ का इंडस्ट्री है ना, मात्र आप पाँच लाख रुपया लगा के उसको शुरू कर सकते हैं। और सबसे बड़ी बात, बिना किसी स्टाफ के, बिना किसी बैंक के लोन के, क्योंकि बैंक का लोन जो है ना, वो अंदर अंदर इंसान को खोखला कर देता है। इसीलिए मालूम नहीं है कल क्या होगा। इसीलिए आज के डेट में सोचिए, जिसने भी बैंक का कर्ज लेके कोई भी व्यापार डाला होगा, आज अगर उनका व्यापार कोरोना के वजह से बंद होगा तो उनकी क्या स्थिति होगी, बैंक वाले किस कदर उनको परेशान कर रहे होंगे। और मैंने इस चीज़ को एक नहीं, दो नहीं, पूरे पूरे पाँच साल झेला है। मैं एक ऐसा इंसान हूँ जो इतनी यातनाओं के बावजूद आपके सामने आज भी जिंदा हूँ। आज का विषय आज का विषय क्या, अगले दो हफ्ता तक, चूँकि बहुत दोस्तों की कहानी मेरे पास आई हुई है, बहुत धोखाधड़ी हो रहा है। और सच पूछिए तो इतना कहानी लोगों का देखने के बाद मुझे भी कहीं ना कहीं डर लगता है कि कैसे लोग व्यापार करेंगे, कैसे किसी पे विश्वास करेंगे। और ये जो कोरोना का सीजन आया है ना, इस कोरोना के चलते, इस वायरस के चलते लोग लोगों को धोखा देने में मस्त हैं। वे जानते हैं कि किसी का पैसा ले लो और माल अगर उनको ना दो तो कोई उन तक पहुंचने की हिम्मत नहीं करेगा।
ठंडे का दिन आ गया है और केसेस बढ़ रहे हैं। आइए आज के जो मेरे भाई हैं, ये उड़ीसा से हैं, इनकी एक छोटी सी आधा मिनट की बात को पहले सुनिए, फिर हम लोग आगे बात करते हैं।
हेलो सर, मैं लीड है उनको थर्टी थाउजेंड रुपीज़ का ऑर्डर दिया था, लेकिन अब तक दो महीना हो गया है, वो मुझे घुमा रहे हैं, घुमा रहे हैं और सामान ही नहीं भेज रहे हैं मेरे। मैं क्या करूँ, कुछ समझ में नहीं आ रहा है। मैं बहुत गिड़गिड़ाया है उनके बाद उनके पास, लेकिन वो कुछ भी नहीं समझ रहे हैं, सुन भी नहीं रहे हैं मेरी बात।
अब सोचिए, इन्होंने तीस हजार रुपया लगाया है, तीस हजार की हिम्मत भी बेचारे कर गए। और इन्होंने लिखा है बहुत डिटेल में, सारा रसीद वगैरह देखा है, ये काफ़ी डिटेल में इन्होंने लिखा है कि इनके बारे में मैं पहले भी आपको बताया था, ये अपने वाइफ के जेवर को गिरवी रख के पैसा रेस किए थे। इन्होंने जो फंड रेस किया था वो वाइफ के ऑर्नामेंट को मतलब गिरवी रख के, बंधक रख के इन्होंने पैसा रेस किया था। कह रहे हैं कि इनकी स्थिति ऐसी है कि ये खुद को समाप्त कर लेना चाहते हैं। मैंने इनको बताया कि हिम्मत इतना आसानी से कभी नहीं हारना चाहिए। दोस्तों, ये तो बात मामूली तीस हज़ार की है। सोचिए, मैंने भी बहुत सारी यातनाओं को झेला, मैं भी चाहता तो खुद को ख़त्म कर लेता, लेकिन ये कोई सॉल्यूशन नहीं है। सॉल्यूशन देखिए, आदमी को लड़ना पड़ता है, आदमी को गिव अप कर लेना तो बड़ा आसान होता है, लेकिन ज़रूरी है जब प्रॉब्लम्स आए तो प्रॉब्लम को फेस कीजिए, कभी भी प्रॉब्लम से भागने की कोशिश मत कीजिए। सच पूछिए तो आज बड़ा खुशी होता है जब काफ़ी लोग मेरे बुक को पढ़ के लिख रहे हैं कि सर इस किताब ने मुझे एक नई जीवन दी, कि नो कोई बता रहे हैं कि मुझे इस बिजनेस को करने के बारे में काफ़ी जानकारी मिला। देखिए, नॉलेज हमेशा लेना चाहिए। हम लोग कैसे स्कूल जाते हैं, कॉलेज जाते हैं, बुक्स पढ़ते हैं, तो बुक्स कभी भी देखिए बेकार नहीं जाता है। किताब हमेशा पढ़ना चाहिए, बुक से दोस्ती ऑलवेज रखनी चाहिए। और सच पूछिए तो किताब पढ़ने की मुझे एक ऐसी आदत पड़ी हुई है कि बिना आधा घंटा किताब पढ़े तो मुझे नींद ही नहीं आती है। मैं ऑलवेज इंफॉर्मेशन गैदर करते रहता हूँ, हर एक टॉपिक पे इंफॉर्मेशन लेते रहता हूँ। और मेरा तो जो मैंने टॉपिक है वो सच पूछिए तो बिजनेस का टॉपिक है, और बिजनेस में मैं ऑलवेज इंफॉर्मेशन गैदर करता हूँ। दोस्तों, मैं चाहता हूँ अपने अनुभव को, चाहे वीडियो हो चाहे बुक हो, किसी भी माध्यम से भारत को एक ऐसा राष्ट्र बने, भारत बने, यहाँ पे जो लोग नौकरी के लिए परेशान होते हैं ना, इस परेशानी से लोगों को मुक्ति मिलनी चाहिए, लोगों को स्वरोजगार की तरफ जाना चाहिए और वह रोजगार और सही दिशा में। लेकिन क्या है ना, आज के डेट में ये जो ठग लोग हैं वो लोगों को गुमराह करते हैं, लोगों को किसी तरह से ठगने की कोशिश करते हैं। मैं हमेशा बोलता हूँ, और जो लोग, अब मैं एक और एग्जाम्पल आपको दे रहा हूँ, शायद मेरे भाई वो सुन रहे होंगे देवघर वाले, उन्होंने अभी हाल फिलहाल मेरे से एक हज़ार बल्ब मंगाया था और वे जानते हैं सौ में चार बेचने का एक बड़ा सा पोस्टर बना दिए। मैं आपको वो पोस्टर भी दिखाऊंगा। उन्होंने सौ में चार का पोस्टर बनाया और उनको मैं भेजा था मात्र, उनको मिले हुए बल्ब को सिर्फ दो दिन हुआ है और दो दिन में आउट ऑफ वन थाउजेंड आज वो सुबह में मेरे को कॉल किया, बताया कि वे 600 पीस बल्ब को बेच चुके हैं। बहुत खुशी हुई, वे भी काफ़ी उत्सुक थे और उन्होंने नेक्स्ट ऑर्डर 5000 बल्ब का प्लेस करने के लिए मेरे से परफॉर्मा इनवॉइस लिया है। मतलब देखिए कितना बड़ी, कितनी बड़ी बात है और इसको कहते हैं सही शुरुआत। वे नहीं भटके, उनको भी लोग भटकाने की कोशिश बहुत किया था। वो टिक्की फिटिंग मशीन, ये मशीन, वो मशीन, ये ड्राइवर, लेकिन देखिए इंस्टेंट में तो लगता है ड्राइवर में प्रॉफिट आ गया, लेकिन लॉन्ग रन में हो सकता है वो प्रॉफिट लॉस में कन्वर्ट हो जाए। लेकिन ड्राइवर वाले बल्ब में तो ये चीज़ होता है, और डीओबी के साथ क्या होता है, जो प्रॉफिट आया सो आ गया, वो आपके जेब से निकलने वाला नहीं है, क्योंकि इसमें गारंटी जनरली लोग देते नहीं हैं, लेकिन कुछ लोग देना चालू किए हैं। लेकिन दोस्तों मैं एक चीज़ आपको और बताना चाहूँगा, मैं सभी लोगों से अपील करना चाहता हूँ, जिन लोगों को या तो मेरा माल मिल रहा है या किसी और से माल मंगवा रहे हैं, देखिए आपको सबसे पहले करना क्या है, कोई भी कार्टून खोलने के पहले आपको वीडियो जो है ना, ये कैमरा को ऐसे करके, मेरे हाथ आप देख रहे होंगे, देखिए ये साफ साफ ऐसे करके मोबाइल रखना है आपको, इस तरह से, ऐसे नहीं रखना है, इस तरह से मोबाइल रख के आप वीडियो स्टार्ट कर दीजिए। एक डब्बे को खाली होने में कितना समय लगेगा? मैक्सिमम 10 से 15 मिनट में मैं देखता हूं कि अधिकतर लोगों का डब्बा खाली हो जाता है। लोग मेरे सामने वीडियो भेजते रहते हैं। वीडियो बनाना बड़ा ज़रूरी है। अब देखिए, मान लीजिए जैसे एक मामला हुआ, ये अजीम जी थे आजमगढ़ के, वे सात कार्टून माल मंगाए थे। अब सात कार्टून माल में एक कार्टून में वो बोले कि मेरे को वो पॉइंट फाइव का जो कलर वाला बल्ब होता है ना, वो भी उनके लिस्ट में था हज़ार पीस। वे कहे कि सर इसमें एक हज़ार पीस में डब्बा नहीं मिला है मेरे को, बॉक्सेस नहीं मिला है। मैंने कहा कि आप मेरे को फटाफट वीडियो भेजिए। उन्होंने then and there video उनके पास अवेलेबल था, उन्होंने भेज दिया। मैं वाकई सातों कार्टून के जब वीडियो को देखा तो उसके अंदर वो डब्बा उनको नहीं मिला। मैंने then and there importer को रिपोर्ट किया और तुरंत डीटीडीसी से वो डब्बा डिस्पैच हो गया उनको। देखिए, एविडेंस बड़ा ज़रूरी होता है। ऐसे बेवजह किसी से लड़ाई होती रहेगी। अब ये तो डब्बा मामूली चीज़ थी, लेकिन हो सकता है ड्राइवर में मिस कर गया हो या किसी के साथ हो सकता है, लेकिन आपके पास अगर एविडेंस होगा तो आप बोल्डली तो क्लेम कर सकते हैं ना, और वो तुरंत आपके क्लेम को एक्सेप्ट किया जाएगा, चाहे मैं हूँ या कोई भी हो। वीडियो बनाइए। एक और चीज़, बहुत लोग जो भी आप लोग काम कर रहे हैं, चाहे वो एलईडी का क्षेत्र हो, चाहे वो फ़ैन का क्षेत्र हो, चाहे आप कोई भी बिजनेस कर रहे हो, आप अपने आप को प्रमोट करने के लिए, ये जो आपका चैनल है ना संजीव वर्मा, ये आपका ही चैनल है, मेरा नहीं है। इसको आप लोगों ने बनाया है। मैं क्या, मैं अगर Subscribe करता तो एक सब्सक्राइबर होता। आज जो बाईस हज़ार तीन सौ चार सौ सब्सक्राइबर दिख रहा है, ये तो मेरा मेहनत नहीं है, ये आप लोगों का मेहनत है, आप लोगों का मेहनत है और चैनल भी आप लोगों का है। आज अगर आप यूट्यूब में जाएंगे चैनल बनाने तो ये बाईस तेईस हज़ार सब्सक्राइबर आना एक लंबा अरसा बीत जाएगा। तो इसीलिए इस चैनल को आप अपना चैनल समझिए। आप जो भी काम कर रहे हैं ना, अपने आप को प्रमोट कीजिए इस चैनल के द्वारा। आपके लिए मैंने एक दिन बना दिया है, वो दिन है शनिवार का। जैसे वो ए वन वाले ने किया था ना, अपना कितना अच्छा से वीडियो बनाया था, अपना नंबर भी दिया था, उसी तरह से आप जो भी बना रहे हैं अपने क्षेत्र में, जो भी आपके क्षेत्र के लोग होंगे, आखिर वो लोग तो उस चैनल को देखते होंगे और वो उस चैनल को देखेंगे, आपका मोबाइल नंबर उनको मिलेगा, आपको लोग कांटेक्ट करेंगे, आपका सेल ग्रो करेगा। आप इस चैनल का इस्तेमाल बिल्कुल कीजिए, चाहे शनिवार को एक वीडियो हो, चाहे सौ वीडियो हो, मेरी कोशिश रहेगी सारे वीडियो को अपलोड करता चलूं। देखिए, उस चैनल में जब आप वीडियो बनाएंगे ना, तो कोई भी ऐसी बात ना बोलिएगा कि जो लोग को दिखाया ना जा सके। बिल्कुल सोच के बोलिएगा और कोई भी अपशब्द का इस्तेमाल नहीं हो। अच्छी बात कीजिए, लोगों को प्रोत्साहन करने का काम कीजिए। जो नए लोग हैं, जो इस बिजनेस में आना चाहते हैं, उनको हम लोग को मेहनत करके इस बिजनेस में लाना है, ताकि वो नौकरी की तरफ भटके नहीं, वो नौकरी देने की सोचे, नौकरी लेने की ना सोचे। देखिए, चाइना आज इतना ग्रो क्यों किया? क्योंकि घर घर में लोग बिजनेस कर रहे हैं। इसीलिए बिजनेस तो सही पूछिए तो हर एक घर में होनी चाहिए, क्योंकि बिजनेस से डबल टैक्स का जनरेशन होता है। एक तो जब आपकी इनकम गवर्नमेंट के अगर इनकम टैक्स पे ही के हिसाब से अगर इनकम आती है तो आप इनकम टैक्स भी देते हैं, और सेल टैक्स तो आप डे वन से देना चालू कर देते हैं। और सेल टैक्स से जो रेवेन्यू का कलेक्शन होता है वो तो ये फ्रॉड लोग तो जनरली कोई सेल टैक्स वगैरह देते नहीं है, ये अपनी मर्जी से सेल टैक्स देते हैं, ये सेल के हिसाब से टैक्स नहीं देते हैं।
तो दोस्तों, आज के वीडियो में और लगभग हर एक वीडियो में मैं आपको हमेशा प्रोत्साहित करूंगा। अभी तुरंत की बात है, एक 19 साल के लड़के ने मेरे से कटक से फ़ोन किया। वे आरओ का काम करने को इच्छुक थे। मैंने उनको बताया कि देखिए, आरओ का काम तो सही पूछिए तो सर्विस ओरिएंटेड काम है। यहाँ पे वे बोले कि सर, मेरे घर में जो आरओ का सर्विस करने के लिए आते हैं, उनका कहना है कि आप आरओ खाली मंगाइए, वो उसको इंस्टॉल करेंगे। तो ये बहुत बड़ा प्रॉब्लम तो सॉल्व हो गया, तो ये बिजनेस तो हो सकता है। लेकिन फिर वो बोले कि मैं मिक्सर ग्राइंडर का काम करना चाहता हूँ। तो मैंने उनको बोला कि भाई मिक्सर ग्राइंडर के लिए भाई आपको थोड़ा प्रॉब्लम होगा, क्योंकि कभी मोटर का प्रॉब्लम आ गया, कभी कोई आ गया। लेकिन उससे बेटर हम मैंने उनको बताया कि वैसा काम कीजिए जैसे आप एलईडी में काम कर सकते हैं, डीओबी में शुरुआत कीजिए, वही सुपर हीरो। उन्होंने समझा मेरी बातों को। तो इसी तरह से मैं आप सभी को बोलना चाहता हूँ, बुक मंगाइए, भारत के तमाम लैंग्वेज में उपलब्ध हैं, इवन कि उर्दू में भी उपलब्ध है। सोचिए, हिंदी में भी है, इंग्लिश में भी है, साउथ के चारों लैंग्वेज में है, उड़िया में भी है, बांग्ला में भी है, इवन कि मराठी हो, गुजराती हो, चाहे वो पंजाबी हो, कितने भाषा में मैंने इसे कवर किया है, एक दो नहीं, कुल बारह लैंग्वेज में। और यही काम मैं फैन इंडस्ट्री के बुक में भी करूंगा। शुरुआत तो सत्रह नवंबर को हिंदी से हो रहा है और उसकी कीमत थोड़ी अधिक है, सात सौ छत्तीस रुपये। आप उसकी बुकिंग आज भी कर सकते हैं। उस बुक के बाद, इंग्लिश हिंदी के बाद एक एक करके वो तमाम भाषा में जिस तरह से ये जादू बल्ब रिलीज़ हुआ था, आप देखे होंगे, वैसे वो भी रिलीज़ होते चला जाएगा। चलिए बातों को आज यहीं तक रखते हैं। कोशिश मैं करूंगा कल फिर आपके सामने आऊं, क्योंकि अभी थोड़ा सा फाइनल वर्क चल रहा है पंखा उद्योग पे, क्योंकि इसको ऑन टाइम रिलीज़ करना है, तो इसीलिए इसमें अब ज़्यादा टाइम देना पड़ रहा है, फुल टाइम देना पड़ रहा है। मिलते हैं कल फिर एक नए दोस्त की कहानी लेके, क्योंकि ये दो हफ्ता है ना, ये पूरा मैंने फ्रॉड विक्टिम के नाम रख दिया है। लोगों को मालूम होना चाहिए कि क्या दरअसल हो रहा है, नहीं तो ये लोग जो है ना अंदर अंदर गेम खेल रहे हैं और सोचते क्या है कि किसी को तो मालूम नहीं पड़ेगा, लेकिन ये ये नहीं सोच रहे हैं कि संजीव वर्मा आ चुका है और अब संजीव वर्मा के चैनल को देखने वाले बढ़ रहे हैं, तो एक एक करके लोगों की आंखें खुल रही हैं। तो इसीलिए अब इनका ज़्यादा दिन का नहीं है। ये लोग ठग जो है ना, ये विदाउट टैक्स का बिलिंग करते हैं, ऐसे ही कागज़ में लिख देते हैं, पैसा जोड़ के मंगा लेते हैं। कोई पे फोन से मंगाते हैं, कोई पेटीएम से मंगाते हैं, कोई सर्व सेविंग अकाउंट से मंगाते हैं। मतलब इतना तरह का खेल हो रहा है। मैं तो इंतज़ार कर रहा हूँ कब कोई सरकारी अधिकारी मेरे से बात करें और इन लोगों के ऊपर मैं कार्रवाई करें। मैं बिल्कुल अपने लैपटॉप में सारे सबूतों को इकट्ठा करके रख रहा हूँ। चलिए, अब बातें करेंगे तो बहुत होगी। मेरे चैनल को ज़रूर Share कीजिए ताकि अधिक से अधिक लोगों तक ये बात पहुंचे।
कभी भी कुछ भी घटना घटे, हिम्मत से काम लीजिए, धैर्य से काम लीजिए। कुछ भी घटना घटे, थोड़ा सा एक गिलास पानी पीजिए, मन ठंडा रखिए, फिर सोचिए, सॉल्यूशन एकदम निकल के आएगा। चलिए कल के वीडियो में फिर मिलेंगे। नमस्कार, धन्यवाद।